हेलो गाइस, आज हम शेयर करेंगे potato smiley. खाने में बड़े मज़ेदार होते हैं और जब आप इसे बनाते हैं तो और भी ज़्यादा इंटरेस्टिंग। आलू का ये चटपटा कुरकुरा सा नाश्ता बच्चों को बहुत पसंद आता है। पार्टी टाइम हो या फिर शाम की छोटी भूख या फिर मानसून सीज़न, इसे सीज़न के किसी भी टाइम बनाकर एंजॉय कीजिए। और अगर वीडियो अच्छी लग जाए तो लाइक कर दीजिएगा और शेयर कीजिएगा। potato smiley बनाएंगे आज हम। 1 कप बॉयल्ड एंड मैश्ड आलू है। आलू को बॉयल करके कद्दूकस कर लिया था। इसके अंदर क्रश्ड काली मिर्च, ताज़ी काली मिर्च ऐड करेंगे 1/4 छोटी चम्मच, 1/2 छोटी चम्मच गार्लिक पाउडर, ये घर का बना हुआ गार्लिक पाउडर, इसकी recipe चाहिए तो कमेंट कीजिए। इटालियन हर्ब, जो पिज़्ज़ा में हर्ब ऐड करते हैं, ये ऐड कर लेंगे। इसके बाद इसके अंदर कुटी हुई लाल मिर्च ऐड करेंगे 1/2 चम्मच, नमक स्वाद के अनुसार ऐड कर लेंगे। अच्छी बाइंडिंग के लिए कॉर्नफ्लोर या अरारोट ऐड करेंगे 3 से 4 बड़े चम्मच। इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। अब इसके अंदर क्रिस्पीनेस देने के लिए चावल का आटा 2 बड़े चम्मच या फिर सूजी सेमोलिना ऐड करें। इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और कंबाइन कर लेंगे। एक छोटा चम्मच तेल ऐड करेंगे और जो बोल के अंदर मिश्रण लगा रह गया है इसे अच्छे से क्लीन कर लेंगे। अब हाथों को साफ़ करेंगे और हाथों में थोड़ा सा तेल अप्लाई करेंगे। अब स्पून की मदद से या फिर हाथों की मदद से छोटे छोटे पोर्शन लेके इनको बॉल बनाएंगे और उसके बाद थोड़ा सा फ्लैटन करके रखते जाएंगे। तो आप इनका साइज़ या शेप जितना भी बड़ा चाहते हैं उतना पोर्शन लीजिए और इस तरीके से बॉल बनाकर ऐसे फ्लैटन कर लें। ये तरीका बहुत ही मज़ेदार है और स्माइली बनती भी बहुत ज़बरदस्त है। बच्चों को ये बहुत पसंद आते हैं। यदि घर में छोटी मोटी पार्टी है या फिर गेट टुगेदर है तो आप इस तरीके से बनाकर पहले ही रख सकते हैं फ्रीज़र के अंदर। उसके बाद जब भी आपको सर्व करना हो इन्हें डीप फ्राई करके आप इन्हें सर्व कर सकते हैं या फिर एयर फ्रायर में भी इसे फ्राई कर सकते हैं। फेसेस बनकर तैयार है। अब इनके अंदर आईज़ और लिप्स बनाएंगे तो इस तरीके से होल करते जाएंगे। आईज़ आप स्ट्रॉ से बना सकते हैं और लिप्स आप स्पून की मदद से बना सकते हैं। स्पून के अगले पिछले किसी भी हिस्से से आप ऐसे लिप्स बना सकते हैं। बड़े ही क्यूट फेसेस बनकर तैयार हुए हैं। आप इन्हें कोई भी शेप दे सकते हैं। मेरी बेटी को ये हैप्पी स्माइली बहुत पसंद है तो मैंने उसके लिए ड्रॉ किए थे और उम्मीद करती हूँ कि आप भी इसे ज़रूर ट्राई करेंगे और एंजॉय करेंगे। अगर ऐसे ही और भी नाश्ते की रेसिपीज चाहिए तो कमेंट सेक्शन में येस लिखेगा। क्यूट स्माइली फेसेस तैयार हैं। आइए ले चलते हैं इन्हें डीप फ्राई करने के प्रोसेस की तरफ। तेल अच्छे से गर्म कर लिया है हमने। तेल अच्छा गर्म होना चाहिए जब भी आप इसके अंदर स्माइली ऐड करें। अगर आपने तेल अच्छे से गर्म नहीं किया तो स्माइली काफ़ी सारा तेल पी जाएंगी। स्माइली फ्राई करते टाइम आँच को मीडियम कर लेंगे और इन्हें गोल्डन क्रिस्प होने तक फ्राई कर लेंगे। दोनों साइड से अलट पलट कर इन्हें फ्राई कर लेंगे। दोस्तों, यदि आपको आलू से बने हुए और भी स्नैक्स देखने हैं जैसे कि आलू की कचौड़ी या फिर आलू का पराठा, aloo kachalu, आलू टिक्की, आलू समोसा या फिर आलू के पापड़, तो आप कमेंट कीजिएगा। हम आपके साथ आलू से बने हुए काफ़ी सारे रेसिपीज़ शेयर कर देंगे। और अगर ये वीडियो अच्छी लग रही है तो लाइक ज़रूर दीजिए और शेयर कीजिए। पोटैटो स्माइलीज गोल्डन फ्राई हो चुकी हैं, इन्हें बाहर निकाल लेंगे। इन्हें गर्मा गर्म सर्व करेंगे मेयोनीज़ या फिर टोमेटो सॉस के साथ। ये पोटैटो स्माइलीज बहुत ही मज़ेदार बनी है, ऊपर से क्रिस्प और अंदर से एकदम मॉइस्ट। आप इसे सर्व कर सकते हैं मेयोनीज़, चिली सॉस या फिर टोमेटो सॉस के साथ। ये होममेड टोमेटो सॉस है। अगर इसकी recipe भी चाहिए तो आप कमेंट कीजिएगा। और अगर ये वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कर दीजिए, शेयर कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लें। फेसबुक और इंस्टाग्राम पर हमें फॉलो कर सकते हैं। Thank you.